प्रेस के सभी सातियों को मेरा नमाशकार आज हम यूद कॉंगरस की तरफ से प्रेस कॉंफरेंस कर रहे हैं जिसमें मैं स्टेट प्रेसिडेंट वाइस प्रेसिडेंट अभी भूशन और जी एस पैमिद और हमारे सेनियर भईया है जो एक सेक्रेटरी रेचिपया यूद कॉंगरस के सनी भईया हम सभाज यह मौजूर है अभी दो दिन पहले एक प्रेस कॉंफरेंस हुआ था जो बिजेपी के स्टेट प्रेसिडेंट अजे बैरागी जी ने हम उसी प्रेस कॉंफरेंस को लेकर आज बात करने वाले है और उनी अपने अंडमान के इशू को लेकर बात करने वाले है अपने जनता से जुड़े हुए मुद्दों पर बात करने वाले है अजेब एरागी जी ने एक मुद्दा उठाया है एक सवाल किया है यही कि कॉंगेस परिवार पे सवाल करते हुए कि जो धीरत साभू है जिनका अभी ED केस चल रहा है और कुछ करोडों का स्कैम बताया जा रहा है उन पे सवाल करते हुए पूछा है कि इसके लिए कॉंगेस जिम्मेदार है बहुत अच्छा चीज़ है सवाल कर रहे है जागरूप है जनता के बारे में सोच रहे है लेकिन मेरा ये सवाल है कि बलकि मेरा ये कहना है कि बहुत सही चीज़े अगर धीरत साहु जी ने क्राइम किया है अगर उन्होंने पैसा का जोल मुल इस पे काम किया है पैसा हड़कने का जलता की पैसा को तो उन पे बिलकुल कारिवाई होगी और उनको सजा भी होगी हम भी यही चाहते है, यूट कॉंगर्स के तरफ से हमारा पूरा टीम, पूरा कॉंगर्स परिवार यही चाहता है, कारिवाई होगा, अगर वो गलत है तो उन्हें सजा होगा, लेकिन मुझे लगता है अजे पैरागी जी अपने अंडमान के जनता को भूल गए, अपने अंडमान के अपने अंडमान में इतना बड़ा स्कैम है, मुझे लगता है कि किसी और स्टेट में ये नहीं हुआ होगा, कहीं पे लोग इतना परिशान नहीं हुए होंगे एक रास्ता के वज़े से, जो कि हमारा सम्विधान से मिला हुआ अधिकार है और इसी चीज़ को हम आज यहां बात करेंगी, और मैं सवाल करती हूँ अजे जीसे, कि जो बोल रहे हैं कि 70 साल में कॉंग्रेस ने कुछ नहीं किया है मैं कहना चारती हूँ अगर आप आज कॉंग्रेस परिवार के बारे में इतना खुले से, इतना असानी से आप उनको कुछ कह रहे हैं, गलत बात कह रहे हैं तो यह सम्विधान का अधिकार देने वाला आपको कॉंग्रेस परिवार है अगर कॉंग्रेस परिवार नहीं होता तो आपको ये हक नहीं मिला होता कि आप इतना फ्रीडम के साथ आज यह बात कर रहे होते दिल्ली से इतने सीनियर लीडर विजेपी के यहां आते रहते हैं कभी कोई मंत्री कभी कोई और उन्हें क्यों नॉर्थ और मिडल का सर्वे नहीं करवाया जाता है उन्हें क्यों कभी नॉर्थ और मिडल का दौरा नहीं करवाया जाता है क्यों नहीं लेके जाते, आपका रोड इतना अच्छा है, रोड बन चुका है आपके हिसाब से, जो administration के हिसाब से, on paper रोड बन चुका है, 3500 करोड का घपला है ये, ये हो चुका है यहाँ पे, तो यहाँ के जो senior leader आप लोगों के हैं, उनको क्यों नहीं लेके जाते हैं, क्यो करते हैं, वो कभी क्यों Northern Middle का दोरा नहीं करते हैं, अपने CS साब, वो क्यों कभी जाकर नहीं देखते हैं कि Northern Middle के जनता, वाँके आम जनता, किस हालात में हैं, किस परिशानी में हैं, पुतला जलाना है, तो अजे जी, जलाईए न, RG साब का, क्यों नहीं जलाते हैं, जिम्मेदार हैं, उनका पुतला जलाईए, जो administration के जो लोग इसमें involved हैं, उनका पुतला जलाईए, ministry से जो लोग involved हैं, उनका पुतला जलाईए आप लोग, क्यों चुप हैं, क्यों आम जनता के लिए बात नहीं हो रहा हैं, उनके बारे में कोई क्यों नहीं पूछ रहा है वहां से आने वाले लोग जो नौर्थ और मिडिल में यहां आते हैं पोर्ट वेर में कोई भी अपना डेली काम के लिए अपना राशन के लिए या किसी भी तरह का सुवीदा के लिए कैसे आएंगे रास्ता तो नहीं है उदर पे रास्ता के नाम पे घड़ा, मिट्टी, कीचड ये मिला है जो महीला प्रेग्नेंट महीला जो उनको वहां से अगर यहां रेफिर किया जाता है वो कैसे पहुँचेंगे क्या इसके लिए जिम्मेदार नहीं है सरकार इनका सरकार है बिजेपी का ना क्यूं? चुप क्यूं है? महीला जो सफर कर रहे है वाँ पे ये नहीं पता होता है कि हाँ वो जब नौर्ट और मिडल से निकलती है बोड़ गर सही सलामत पहुच पाएगी जो सीरिस पेशेंट होते है वो यहां सही सलामत पहुच पाएगे कि नहीं कि इसका कोई गैरंटी नहीं होता है जो बुज़र्ग यहां आते है वो कैसे यहां आएंगे? बिना रास्ता का ऐसे हालात में कैसे पहुचेंगे यहां पर? क्या कनेक्टिविटी है नौर्टन मिडल का यहां पर? यहां से कोई भी जॉब वहां जाकर करना नहीं चाहता है वहां पर स्टाफ नहीं होता है, हस्पिटल में, स्कूल में टीचर्स नहीं है वहां के बच्चों का जीवन के अंदकार में है ना? इसका जिम्मेदार कौन है? इस पर बात कीजे अजे जी, आप इस पर बात कीजे चलाना है पुतला, तो इन लोगों का चलाईए जो इसके पीछे जिम्मेदार है जो अपने अंडमान की जनता जो सफर कर रहे है, उसका जिम्मेदार जो है उनका पुतला चलाईए आप लोग, हम भी साथ देंगे, बिल्कुल, आज अनिम्प्लॉइमेंट की बात करें तो, कहां है जॉब, दो करोड जॉब मिलने वाला था, मोदी जी देने वाले थे, कहां है, अडमारमें इतने जगा पे वेकेंसी है, आट, दस-दस हजार होता है, लेकिन कुछ नहीं किया जाता है, जॉब नहीं निकाला जाता है, जब हम कुछ प्रोटेस्ट करते हैं तो, उसके बाद 1000-2000 पोच्ट निकाला जाता है और उसके बाद वापस बन कर देते हैं, क्यों याह के यूवा कहां जाएंगे, कहां जाएंगे जॉब करने के लिए, हमारे यहां के यूवाओं के पास इतना सुविदा नहीं होता है, कि वो बाहर में जाके काम कर सके या अपना जीवन सर्वाइव कर सके, जो गरीब परिवार से है, वो लोग क्या करेंगे, किस के पास में पहले मेरीन में अपने इतने हजारों बच्चे काम करते थे, आज वहाँ पे जॉब नहीं है, इलेक्टिसिटी को प्रविटाइज कर दिया है, लोगों के पास में सुवीदा नहीं है, इस सब का जिम्मेदार कौन है, चलो हमने तो 70 साल में कुछ नहीं क्या कह रहे है, आप ल करने का काम किया है, आज अंडमान में आना है तो दो ही रास्ता है, या तो फ्लाइट या तो शिप, ड्रक्स कैसे पहुँच रहे है अदर पे, आज युवाओ का हालात आप देखिए, क्या हो रहे है, चोटे चोटे बच्चे ड्रक्स करके गूम रहे है, नशा में अपना जीवन अंदकार में लेके जा रहे है, इसका जिम्मेदार कौन है, इसके लिए किसका पुतला जलाना चाहिए हमें, ड्रक्स कैसे आ रहे हैं या पे, जो गुजरात का जो पोट है, वहांसे जो करोडो करोडो का ड्रक्स जो सप्लाई हो रहे है, वहीं सब यहां पहुँच है ना, बाकी स्टेट में पहुच रहे है, कौन है इसका जिम्मेदार, हमारे पास एजुकेशन का सही सिस्टम नहीं होता है, हमारे पास होस्पिटल का अगर हम बात करें, क्या सुविदा है, बाहर का आप कमपैर करेंगे, कहने को तो जेवी बंद हमारे लिए गौर्ण्मे करवा क्या रहा हो, और तो मैं जाए हर एक सर्जरी के लिए, हर एक चीज के लिए आपको पैसा पे करना पड़ता है, यह सब सवाल कौन करेगा, कौन है इसका जिम्मेदार, क्या आम जिन्ता को भूल गए है, हम कहने के लिए कहते हैं, कि हमारे यहां पे बहुत अच्छा का काम चल रहा है, और लोग अपना सरकार का तारीफ कर रहे है, कि पिछला दस साल में बहुत कुछ किया है, अभी आयश्मान का एक इतना बड़ा स्कैम हुआ है, उसका जम्मेदार कौन है, आयश्मान के नाम पर यहां से ट्रीटमेंट के लिए यह पेशन को भेजा जाता था इसमें बहुत कुछ है, जो मैं आप लोग खुद पता कर सकते हैं, लेकिन मैं इस पर बात करूंगी कि अभी पिछले एक महीने से इसको बंद कर दिया गया था, क्यों बंद किया गया था? क्योंकि मिनिस्ट्री में हमारे अंडमान के जितने जनता है, उनका सारे लोगों का महाँ पे अपडेट नहीं हुआ था, काड का, भी पिल काड का, किसकी गलती है? अगर मिनिस्ट्री में अगर काड का अपडेट नहीं होता है, तो क्या यहां से आम जनता यहां हम लोग जाके अपडेट करेंगे? किसका काम है यह? और वहाँ पे अगर अपडेट नहीं गरीब परिवार है कहां से लाएंगे पैसा इसका जिम्मेदार कौन है इसके लिए किसका पुतला हमें जलाना चाहिए कहने के लिए हमारे पास बहुत कुछ है और भी लंबा चिटा है जो हम खोल सकते हैं लेकिन अजे जी ने जो ये बात कही है गांधी परिवार को जो कहा है जो कॉंगरस परिवार के लिए जो अपशब्द किया है उसे वापस लेना होगा वरना यूद कॉंगरस इस बात को सु अब मेरे बात कहने के लिए और भी लोग है आगे अभी भूशन वाइस प्रेजिडेंट बात करेंगे आप सभी को मेरा नमस्कार मेरे सारे मेडिया साथियों को और आप सभी की चैनल के सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार हाल फिलाल में आपने देखा है कि धीरत साहू जो कॉंगरेस के सांसद है उनके घर से एडी दुआरा कुछ करोडो रुपे बरामद हुए और उसको लेकर यहां के जो लोकल वीजेपी के पॉलिटेशन से उन्होंने बहुत हंगामा किया प्रेस कांफरेंसेस किया और काफी बदनाम किया आवाज उठाए बात सही आवाज उठाना भी चाहिए अगर कहीं गलत होता है तो आवाज उठाना एक नेता का फर्द होता है सही को गलत सही बोलना गलत को गलत बोलना भी चाहिए लेकिन आप लोगों के सामने मैं एक डेटा रखना चाहूंगा जो पिछले पांच सालों में बीजेपी और उसके ऐलाइन्स जितने भी बिजनस पार्टनर्स के दोवारा स्कैम किया गया विजे मालिया के बारे आप सबी जानते ही हैं जो 9000 करोड लेके फरार हो गए मेहूल चौकसी और नेरव मोदी आपको पता होगा पंजाम नैसल बैंक के फराट केस में फसे थे जिन्होंने 14000 करोड का फराट किया हितेश नरेंदर भाई पटेल 8100 करोड जो गुजरात बेस एक बायोटेक कमपनी है उन्होंने 8100 करोड का फराट किया आपको पता होगा कि हमारे प्रदान मंत्री जी नरेंदर मोदी हमेशा ये बयान देते हैं कि बेटी पढ़ाओ बेटी पजाओ बचाओ लेकिन आपको बताना चाहूँगा कि बीजेपी के एक सांसध है ब्रिजबूशन सरन सिंग जी जो कि Indian Wrestling Federation के Chief भी है उन पे Sexual Harassment के Charges लगे हैं Stalking Intimidation as well as making Sexual Remarks के Charges लगे हैं उनको क्यों नहीं Suspend किया गया जो आजेबेरागी जी इतने बड़े बड़े पुतलों को जलाते हैं कि Congress के Congress ने Scam किया उन सारे लोगों का पुतला जला है तो मैं उनसे ये पुछना चाहूँगा कि इन सांसदों का ये जो लोग जो पैसा लेके भागते हैं उनका पुतला क्यों नहीं जला गया पिछले पांच सालों में हमको एक और चीज़ देखने मिला बीजेपी के द्वारा बीजेपी वाशिंग पावडर निर्मा स्कीम जो आपको पता है उस पे भी में प्रकास डालना चाहूँगा नारायन रैने जी जो कि बीजेपी के एक कैबिनेट मिनिस्टर है उन पे एडी द्वारा तीन सो करोड का चार्जस लगाया गिया जैसे ही उन्होंने बीजेपी में अपना ये भरा अपना मेंबर्शिप लिया वैसे ही सारा का सारा केस खतम उनका पुतला क्यों नहीं चलाया शुबेंद अधिकारी जी जो की बीजेपी की मले एवेस बेंगॉल से उन पे शारदा चीट फंड का स्कैम का एक केस चल रहा था पुतला जलाया गया जो हमारे करनाटका के पूर्व मुख्य मंत्री थे बियस एडूर अप्पा जी उन पे बहुत सरे अंगिनत चार्जस लगाया गया था जैसे ही उन्होंने बीजेपी में अपना नाम सदस्याता लिया उनका भी सारा चार्जस को इमीडियब्ली ड्रॉप क जा था तो मोदी जी ने हमसे कई सारे वादे किये थे जिसमें से कुछ खास एक दो चार इंपॉर्डेंट पॉइंट से में बताऊंगा में किन इंडिया फेलियर स्मार्ट सिटीज प्रोजेक्ट फेलियर बुलेट ट्रेन आएगा इंडिया में फेलियर कॉपरेटिफ अग्यारियन इकनौमी बनाया जाएगा तो यह सारा जो वादा हमसे किया गया था बीजेपी के द्वारा जो आज पूरा नहीं वो तो बस एक जुम्ला ही था वैक सपना सपना ही रह गया इसके लिए कब आप लोग बोलने वाले और इसके लिए आप खुद का पुत्ला कब जलाने वाले हो ये आप बताईए मुझे चलिए खेर ये तो सेंट्रल वाला चीज हो गया देश विदेश का बात हो गया लेकिन आप हम आते हैं अंडमान निकोबार में आप सभी को पता होगा अंडमान निकोबार में आज सबसे बड़ा मुद्दा क्या है नौर्थ मेडिल आज अगर पहले जो जगह पे तीन से चार घंटा का ट्राइवल होता था आज उस जगह पे दस दस बारा बारा घंटा लग रहा है साड़े तीन हजार क्रोड से उपर नहीं डी सील को दिया गिया मिनिस्ट्री के द्वारा वो पैसा कहा गिया आप बताईए नितिन गटकरी जी पूरा देश में दिली में यूपी में सब जगह बॉंबे में एक्स्प्रेस हाइवेस बना रहे है लेकिन हमारा एनेश 4 का क्या हाल है उसमें गड़्डा तक नहीं बराए नोंने तो वो सवाल के लिए आप अपने मंत्री से कप पुछने वाले हैं और उनका जूट के लिए उनका पुतला कब जलाने वाले हैं ये बताइए नितिम गटकरी जी दवारा 2015 में विसाल जोली जी के साथ में आकर जो आपके बीजेपी के हो मिनिस्ट्री एडवाइजरी बोर्ड के पैनल मेंबर भी है उन्होंने बंबू फ्लाट जटी में खड़े होकर 2015 में लोग पूछना चाओंगा और ये भी पूछना चाओंगा कि उस जूट के लिए आप लोग उनका पुतला कब जलाने वाले हो तो ऐसा ही काफी सारा स्कैम से आपको एक और स्कैम बताना चाओंगा जैसे हमारे अज्यक्स जी ने बोला कि ड्रॉग्स का मैटर है एक डियारी का रि पूछना चाओंगा पूछना चाओंगा पूछना चाहिए और हमारा पहला मुद्दा और पहला एम हमेशा यही रहता है कि अंडमार निकोबार आइलेंड्स को कैसा हम आगे लेके जाएंगे उसके लिए पियाराई के पास में डेमोक्रेटिक रिप्रेजेंटेशन जो आज से हमारे कॉंग्रेस का जब सरकार चलता था तो हर एक नेता के पास में जो आप लोग वोट देके अपने एरिया में प्रदान जीला परिसद चुनते हों आप लोग मुनसीबल में काउंसिले राज है एक यूनियन टेरिटरी है जिसमें सिर्फ केंदर सरकार का रूल चलता है राज चलता है अगर पियाराई और मुनसीबल काउंसिलर्स के पास में पावर रहेगा तो वो सारा अपना स्कीम और अपना लुटाई नहीं कर पाएंगे इसलिए उन्होंने क्या किया सारा पियाराई और कॉंसिलर्स इलेक्टेट बोडी से अपना पावर चीन कर अपने ओफिसस के हाथ में दे दिया ताकि पूरा दिल्ली से घंटी बजएगा अंडमान निकोबार आयलेंच में और उनका काम खतम उनको जितना पैसा लूटना है उनका पास आ गया बाकी अंडमान देश का एक हिस्सा है आप लोग हमारे बारे में भी जरूर सोचिए